Hi everyone, welcome to my channel. It's me Simran Sahni and welcome to the Saturday Study Night. तो गाइस आज क्या है, आज बेसिकली हमारी टर्म टू की फर्स्ट सैटरडे स्टडी नाइट है और आज से ही हम अपना एक खुद को प्रॉमिस कर देते हैं, एक रेजोल्यूशन बना लेते हैं दैट आज के बाद जितनी भी सैटरडेज होंगे उनको हम फुली यूटिलाइज करेंगे। जो हमारा कॉन्सेप्ट था ना उसको कंटिन्यू करेंगे सो दैट हम अपनी next level fire up preparation कर पाए टर्म टू एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो अब यूजुअल डेज में पूरे वीक के अंदर हमारे को कई बार ऐसा लगता है यार मुझे पढ़ने का टाइम नहीं मिल रहा है, बहुत सारा होमवर्क हमारा पेंडिंग हो जाता है या कोई डिफिकल्ट चैप्टर्स होते हैं, तो उन सबको किल करना है हमें कब, अपनी सैटरडेज को, ठीक है। तो सैटरडे को क्या करने वाले हैं हम लोग, आज से ही बिल्कुल डिसाइड कर लो, ठीक है। सैटरडे को क्या है, जो बच्चे अर्ली राइजर्स है यानी कि जो बच्चे सुबह जल्दी उठते हैं तो टाइम से सो जाएंगे, सुबह जल्दी उठेंगे, सो दैट स्कूल नहीं है, संडे होगा, आराम से सुबह उठ के आप अपनी पढ़ाई करोगे। एंड जो नाइट आउल्स है आप लोगों को पता है दैट जो है सैटरडे को क्या है, बिल्कुल टेंशन नहीं है तुम्हारे को। जैसे बचपन में भी हमारे साथ होता है, अरे सैटरडे कल तो स्कूल की छुट्टी, आज बहुत मजे करने वाले हैं, बिल्कुल टेंशन फ्री कूल वाइब्स होती है हमारे माइंड के अंदर। तो यस वही टेंशन फ्री, सारी टेंशन के बिना अपने उस होमवर्क को कंप्लीट करना है, अपने उस चैप्टर को करना है, कोई टेंशन नहीं है, अगले दिन स्कूल है, अगले दिन कुछ और काम करना है, नहीं, टेंशन फ्री है ना। तो उस टेंशन फ्री से जब पढ़ाई करोगे तो उसकी कितनी इफेक्टिवनेस आएगी खुद सोच लो, ठीक है। तो आज से ही और आज के बाद आने वाली जितनी भी सैटरडे होंगे उसको हमें फुली यूटिलाइज करना है अपने टर्म टू की प्रिपरेशन के लिए। तो आज से ही स्टार्ट कर देते हैं विद आवर सैटरडे स्टडीज, ठीक है। तो सारे के सारे नाइट आउल्स भी, अर्ली राइजर भी, आज से ही अपना डिसाइड कर लो आप लोग कि आपने अपने हर दिन को यूटिलाइज करते हुए चलना है एंड सैटरडे को और डबल यूटिलाइज करना है। बिल्कुल ट्रेडिशन बना लो इसको कि तुम्हारे दिमाग में सैटरडे का एक अलग टाइम टेबल फिट हो कि हाँ सैटरडे को अपने सारे काम टाइमली कंप्लीट करके मुझे पढ़ने बैठ जाना है। यूजुअल डेज में आपका साथ ऐसा कई बार होता होगा बहुत सारे स्कूल से असाइनमेंट मिल गए, ठीक है, स्कूल से कुछ होमवर्क मिल गया आपको या कोई पेंडिंग वर्क है तुम्हारा तो तुमने टाइम पे कंप्लीट नहीं करा, उस सबको आप आराम से सैटरडेज को कंप्लीट कर लेना। रोज हफ्ते भर टेंशन नहीं है, ठीक है भैया ये काम रह रहा है उसको सैटरडे को कंप्लीट कर लूंगा। या कोई मुश्किल सा चैप्टर है जिसको तुम्हें बहुत प्रॉब्लम हो रही है कंप्लीट करने में, तो उसका सोच लेना है कि हाँ भैया आज सैटरडे है इसको आज कंप्लीट कर लूंगा। या फिर अगर आपका कोई टेस्ट है, संडेज को कई बार टेस्ट हो जाते हैं, स्पेशल टेस्ट हो जाते हैं, तो उसके लिए अगर आपको प्रिपेयर करना है तो उस सब के लिए हम आज से ही हर सैटरडे को यूटिलाइज करने का प्रॉमिस कर रहे हैं खुद को, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम नेक्स्ट दैट सैटरडेज को आपको कैसे यूटिलाइज करना है। तो सबसे पहले तो गाइस टाइम फिक्स कर लेना है, ठीक है। आज से ही अपना टाइम फिक्स कर लो, बहुत लेट पढ़ने नहीं बैठना, ये नहीं कि आप 10 बजे 11 बजे पढ़ने बैठ रहे हो, इतना प्रोकास्टिनेट करते रहोगे पढ़ने बैठने में रात को तो इफेक्टिवनेस ही नहीं आएगी। हाँ आप रात को 10 बजे पढ़ने बैठ रहे हो तो क्या इफेक्टिवनेस आएगी, नहीं, टाइम से पढ़ने बैठना है। मैक्सिमम टू मैक्सिमम मैं आपको कह रही हूँ, अगर आप लेट कर रहे हो तो 9 बजे तक जो है आफ्टर डिनर आप पढ़ने बैठ जाना, ठीक है। आप 9 बजे पढ़ने बैठोगे तो अब यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ, कहीं सिक्स टू एट के बच्चे भी स्टडीज़ करते हैं तो छोटे वाले बच्चे टाइम से सो जाना। मैंने कई बार देखा है, मुझे अटेंडेंस आती है सिक्स टू एट के प्यारे प्यारे बच्चों की, एक एक डेढ़ डेढ़ बजे, दीदी हम पढ़ाई कर रहे हैं। नहीं नहीं, आप लोग जल्दी सो जाना। बट यस, जो बड़े बच्चे टेंथ के ट्वेल्थ के बच्चे हो गए, इलेवंथ के बच्चे हो गए, आप कंटिन्यू कर सकते हो। जैसे तुम नौ बजे पढ़ने बैठे तो मैक्सिमम मैक्सिमम एक दो बजे तक, जब तक आपका होमवर्क कंप्लीट नहीं होता, जब तक आपका जो है टास्क कंप्लीट नहीं होता, आप अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू कर सकते हो। और जो अर्ली राइजर है वो बता दो कितने बजे उठोगे, चार बजे उठोगे, पाँच बजे उठोगे, नेक्स्ट डे की कोई टेंशन नहीं है। ये टेंशन नहीं होती है दिमाग में, टेंशन नहीं है तो फोकस ला पाओगे। पढ़ाई कब होगी अच्छे से, जब फोकस कर रखा होगा। तो आज से ही जब सब कंप्लीट कर लेंगे तो कल की टेंशन नहीं होगी, समझ रहे हो? तो बिल्कुल ये नहीं सोचना है अभी यार अभी तो बहुत दिन पड़े हैं, नहीं बहुत तीन महीने हैं, थोड़े ज़्यादा ही भी हो सकते हैं, बहुत टाइम है, ये नहीं सोचना है। आज से ही यूटिलाइज करना शुरू कर देना है हमारे को। और सैटरडे को तो बिल्कुल नहीं सोचना है कि अरे बहुत तीन महीने हैं फिर पढ़ लेंगे, नहीं, आज से अभी से शुरू कर देना है। तो पूरा प्लान आउट कर लो। और जैसे मैंने कहा है नौ बजे से ज़्यादा एक्सीड आप लोग नहीं करोगे। और जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो दस ग्यारह बजे तक मैक्सिमम टू मैक्सिमम पढ़ेंगे। जो बड़े बच्चे हैं ना, टेंथ के हो गए, ट्वेल्थ के हो गए, हाँ वो दो बजे तक पढ़ सकते हैं, बट जो छोटे बच्चे हैं वो टाइम से सो जाएंगे, ठीक है। अब जब आप पढ़ने बैठोगे तो यस बहुत हैवी डिनर मत करना, ठीक है। हैवी डिनर करोगे नींद आती है, ठीक है। वैसे प्रो नाइट ऑल्स को नींद नहीं आती है, और जिनको अब तो तुम्हें बहुत प्रैक्टिस हो गई है गाइज, बेसिकली हैवी डिनर मत करना और अपना पूरा लेआउट बना के, ठीक है। तुम्हारा लैपटॉप हो गया, तुम्हें फ़ोन चाहिए, तुम्हारी एन सी आर टीज़ हो गई, बुक्स हो गई, तुम्हारा कोई असाइनमेंट है, एनीथिंग you need, और सब कुछ, वाटर बॉटल, एवरीथिंग, अपना पूरा एक सेटअप सेट करके पूरा नौ बजे तक अपनी डेस्क पे पहुंच के उस चैप्टर को, उस होमवर्क को, उस पेंडिंग वर्क को कंप्लीट करने पे स्टार्ट हो जाना, समझ गए आप। और वैसे भी हमारे साथ दे रहे हैं समय में विंटर्स, ठीक है। विंटर्स में आपको ये नहीं है कि आपको कोई जगह चाहिए पढ़ने के लिए, you need AC या कोई कूलिंग चाहिए, नेचुरली बहुत ही कूल हो रखा है। और क्या करना है, पूरा ना अपना एक जगह पहले सेटअप बना के बैठना, ठीक है। तुम्हारा टेबल है, डेस्क है, कहीं पे भी आप बैठ के पढ़ते हो तो गेट ऑल your stuff. आपको अगर फ़ोन की ज़रूरत है पढ़ते समय, कोई वीडियोस देखनी है, ईयरफोन्स की ज़रूरत है, your water bottle, your each and every book, your notebook, notebook ज़रूर रखना अपने पास में, and your N C R Ts, you know ना, मैंने आपको कल की वीडियो में समझाया था एन सी आर टी से रीडिंग करना अपने लेवल पे आप start C R T, each and everything ना बिल्कुल इसी तरीके से सेट कर लेना नौ बजे तक कि उसके बाद आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप सीधा अपने डेस्क पे हो, अपना होमवर्क, अपना डिफिकल्ट चैप्टर या अपना पेंडिंग वर्क कंप्लीट करने के लिए, ठीक है गाइस।
Your N कर दो।
तो ईच एंड एवरी सैटरडे को हमारा अलग ही टाइम टेबल चलेगा हमारे माइंड में। जो अर्ली राइजर्स है वो टाइम से सो जाएंगे, सुबह जल्दी उठ जाएंगे, एंड जो नाइट आउल्स है वो अपना नौ बजे तक या उससे भी पहले अपने डेस्क पे अपनी फेवरेट स्टडी स्पेस पे पढ़ने पहुंच जाएंगे। और इस समय में आपको कोई ये भी दिक्कत नहीं है कि घर में जो है आपको कोई एसी वाला कमरा चाहिए, कोई कूलिंग चाहिए, नहीं भैया, नेचुरली सब कूल है, हम कहीं पे भी बैठ के आराम से पढ़ाई करनी शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो without wasting any time ईच एंड एवरी सैटरडेज को आप यूटिलाइज करना शुरू कर दो एंड रात को पढ़ते पढ़ते टी कॉफ़ी एनीथिंग खुद को वार्म रखने के लिए आप कुछ भी अपने साथ स्नैक भी रख सकते हो। जब ब्रेक टाइम होता है ना उस समय एंजॉय करना, स्नैक बना लेना, एंजॉय भी करेंगे स्टडीज़ भी करेंगे, समझ गए? स्टडी प्लस एंजॉय। और एंजॉय करने के लिए और we can include music also, ठीक है, करेंगे स्टडीज़ भी करेंगे, ठीक है।
एंजॉय भी करते समय।
तो जिस समय कोई पेंडिंग वर्क कर रहे हो या सिर्फ कोई नोट डाउन वाला वर्क कर रहे हो, उस समय चैप्टर रीडिंग के टाइम नहीं, उस समय तो आपको फोकस सारा वहीं होगा। जब कुछ नो, कुछ नोट डाउन कर रहे हो समथिंग लाइक दैट, अगर आप ऐसा कुछ काम कर रहे हो उस समय प्लग इन योर ईयरफोन ना, जैसे मैं अपनी SIMRAN DD LIFE beats plug in करती हूँ, बहुत सारे ऑल्सो उस प्लेलिस्ट को सुनते, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दिया है, SIMRAN DD LIFE playlist, जो सब हम सॉन्ग सुनते हैं मिलकर। तो कोई नहीं, सॉन्ग्स लगाओ कान में, एंजॉय करते हुए बीट्स को अपना वर्क कंप्लीट करेंगे हम, ठीक है। तो each and every Saturday night make it an event and study guys. तो बिल्कुल डिसाइड कर लो, आज का चैप्टर डिसाइड कर लो, कौन सा चैप्टर करने वाले हो, पेंडिंग वर्क है तो कौन से वाले सब्जेक्ट का पेंडिंग वर्क कंप्लीट करने वाले हो। एंड, uh, जैसे कि मैंने कहा विंटर्स है, आप कहीं पे भी बैठ के पढ़ सकते हो। टास्क पहले से ही डिसाइड कर लेना, ये नहीं सैटरडे को डिसाइड कर रहे हो कौन सा आ जाए, कौन सा चैप्टर पढ़ूँ आज मैं, नहीं, वो पहले से ही डिसाइडेड होना चाहिए तुम्हारा कि अच्छा भाई ये चैप्टर डिफिकल्ट है, इस चैप्टर का उस डे पे टेस्ट है, आज इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अच्छा इस वाले सब्जेक्ट का तो उस समय प्रैक्टिकल फाइल सबमिट होनी है, तो पहले ही उसके प्रैक्टिकल्स कंप्लीट कर लिए, चैप्टर्स को जल्दी कंप्लीट कर ले so that high level questions practice कर सके। तो with this guys be ready for each and every day, for making count each and every day. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एंड हर सैटरडे को हम कुछ ना कुछ स्पेशल करेंगे। I will make a separate playlist for Saturday studies, ठीक है, जिससे कि जो है हम इस कॉन्सेप्ट को जो है याद रखें और ईच एंड एवरी डे को भी यूटिलाइज करें और सैटरडे को ज़्यादा सेल्फ स्टडी कर पाए। जैसे रोज़ हमारे स्कूल होते हैं तो हम ज़्यादा टाइम नहीं निकाल सकते, बट सैटरडे को जो है वीकेंड पे हम बेसिकली ज़्यादा टाइम निकाल लें अपनी स्टडीज़ के लिए। तो even I create a separate playlist for it, Saturday studies something like that. और उसमें जो है आज हमने टर्म टू की फर्स्ट वीडियो इसमें ये जाएगी और उसके बाद जो है सीरीज में each and every Saturday I will come and boost you up, motivate you that guys please आज के दिन कंप्लीट कर देना उस चैप्टर को जो तुम्हें तंग कर रहा था, कंप्लीट कर लेना सारा पेंडिंग वर्क एंड सारे होमवर्क को भी। तो आज से ही स्टार्ट हो जाओ सारे के सारे, ठीक है। तो आज आप क्या पढ़ने वाले हो, आपका टास्क जो है वो मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि आज आप क्या पढ़ने वाले हो एंड अपनी अटेंडेंस मार्क कर दो जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर। तो आज से टर्म टू की फर्स्ट सैटरडे स्टडीज हम स्टार्ट कर रहे हैं। ऑल माय प्यारे प्यारे भाई बहनों, मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो सबसे पहले बता दो आज कौन सा चैप्टर, कौन से सब्जेक्ट का पेंडिंग वर्क या कौन से सब्जेक्ट का होमवर्क कर रहे हो या कौन से टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हो। एंड जब जो है कंप्लीट हो जाएगा तो भी अटेंडेंस देके बता देना दीदी इट इज कंप्लीटेड। और मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम ऑब्वियसली कुछ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात को डिस्कस कर रहे होंगे। Till then bye bye, take care, best of luck and yes, NCERT को अच्छे से रीड करना। अगर कोई चैप्टर कंप्लीट कर रहे हो तो अच्छे से पहले एनसीईआरटी को रीड करना, अपनी तरफ से चैप्टर से कनेक्ट होना and then move on to the other things. तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, best of luck and.